लोग सबा चुनाओं में आधिया अबादी ने जम कर भागिदारी किया है बड़ी संख्या में मद्दान किया है यहां तक कि फुलिसों को मद्दान के मामले में उटकर देती हुई नजर आई है ऐसे में महिला मद्दाताओं का जो वोटिंग प्रसेंटेज है वो तो ज्याद करते हैं कि आखिर उन्होंने किस मुद्दे को ध्यान में रखकर के वोट किया और इस बार क्या चाहते हैं किसकी सरकार बने सरकार मोदी जी की चाहते हैं सुरू से आखरी तक जब से चौदा में वो बने हैं तब से उन्होंने केवल मैलाओं की विसाह में सोचा है तो हम मैल मुझे तो लग रहा है कि मोधी जी अपने पूर मौमद से सरकार बनाएंगे और ना केवल वो 24 से महिलाओं की बारे में सोचेंगे वो ऐसा कोई भी वर्ग नहीं है चाहिए वो युगा वर्ग हो चाहिए वो किसान वर्ग हो और चाहिए आपकी महना बच्चों का जो हमारे ब और सभी पूछो तो जन्ता उन्ही के लिए मरती ए उन्ही के लिए करती है वो सब के लिए करते हैं तो हम लोग तो बहाई उनके लिए बोड़ देंगे और दिलवाए और उनके लिए काम किया आप ने किसको वोट किया और क्या लग रहा है कौन इस बार जीतने जा रहा है कानपूर से और इसके बाद देश में किसकी सरकार बने है कानपूर से तो रमेश औस्ती जीतेंगे और देश में मोधी जी की ही सरकार बनेगी और मोधी जीतेंगे और हमेशा मोधी जी ही रहेंगे हमारे लिए और कोई भी नहीं है एक चहरा मोधी जी का कर लेते हैं अपने किन मुद्दो को ध्यान में रख करके वोड़ किया और कानपूर के क्या हाला देखते हैं कौन जीतरा यहां से क्यों भाई मोधी जी हमारे परधान वंतरी जी फिर दुबारा बनेंगे और उनके प्रतिनिती बनके आये महिलाओं को उन्होंने आगे बढ़ाया है तो मोधी जी ही हैं सिर्क मोधी जी और कोई मेरे नजरों में नहीं है बिज़ेपी सरकार में दावा भी किया जाता है कि महलाओं के लिए तमाम स्किम्स निकाले गई यहां तक कि इन स्किंस में महिलाओं को प्रात्पिकता भर दी कर्दी गया यही वज़ा है कि कानपूर में कही न कहीं जो असा है वो महिलाओं देखने है C मोधी के पर्च में देखती है। देखना यह होगा कि देश भर की महिलाओं ने किस तरीके से वोटिंग की है, क्या उनका वोटिंग पैटरन रहा है। लेकिन कानपूर में कम से कम जहीं कहा जाएं कि महिलाओं कहीं पिरो बीजेपी दिखाई पड़ रही है और उनका कहना है कि जिस तरीके से मोधी जिने काम की है, वो आगे भी बीजेपी के लिए ही मिद्दान करते हैं नजर आएंगी। मैं हूँ कंकरखेडा के एक पार्क में और मेरे साथ तमाम महिलाएं हैं जो बुद्दी जीवी भी हैं और ग्रहनी भी हैं लेकिन अपनी सोच रखती हैं किचिन तो चलाती हैं लेकिन घर पूरा इनी के इशारों पर नास्ता जुलता है जो ये चाती हैं वो कर लेती हैं और इन्होंने जो चाहा उसी की सरकार भी बनी है क्यों मैटम मैं सही कह रहा हूँ अपना नाम बग़ी ठीक कह रहा है मैं हूँ पूनम टंडन पूनम जी क्या लगता है इस 2024 में अब तो आज इलेक्शन का आखरी चरण सबकी किस्मत TVM में बन दावे बहुत सारे हैं महिलाओं को क क्या लग रहा है मुझे लग रहा है इस बार का जो कंपिटीशन है बहुत टफ है जैसे कि 19 में हुआ था एक तरफा चुनाव हुआ था सबको पता था मोधी जी ने जीतना है लेकिन इस बार परस्तिती कुछ फरक है आप यह बताईए कि क्या लग रहा है इस बार चुनाव में बीजेपी आएगी उनके घर बनवाने से लेगे पानी तक के लिए हर चीज के लिए बहुत मैनत करी है उन्होंने भी और महिला नहीं भी उनका पूरा साथ दिया और देंगी आगे भी मैडम क्या नाम है अपको मेरा नम गीता शर्मा है शर्मा जी आपको क्या लग रहा मेरे तो विल्कुल यह है कि 101 प्रसेंट आएंगी मोधी जी आएंगे हाँ जी आप देख लेना विस्वास के साथ कहती हूं अच्छा मोधी जी मैं ऐसा क्या महिलाओ को नजर आता है बहुत कुछ पहले हम कैसे जीते थे और आज हम कैसे जी रहे हैं अच्छा पहले क्या था मोधी जी आएंगे और हमारे बच्चे चोटा चोटा बच्चा कहता है कि मोधी जी आएंगे क्या नाम है मैडम ब्रेजबाला गुपता गुपता जी विए बताईए मैडम कि क्या मुद्दे वैसे थे आप लोगों के दिमार्ग में 2024 का जब चुना हुआ क्या एक ही था मन की बस देना है तो इसी को देना है और दूबारा कोई उप्चन सोचना भी नहीं है मैडम क्या नाम है सुमन जी आपको क्या लग रहा है 2024 में क्या तस्वीर आपको नजर आती है कहीं विपक्ष के लिए कुछ गुझाईश आपको महसूस होती है क्या कि अच्युड़ासे नहीं है क्योंकि मोढी जी ने जो काम किया है महिलाओं के लिए उनको निर्भाय बनाया है और उनको ऐसा रोजग्यार में जोडा है जो कि वा आत्मी आपको बनंगे चुकी है तो वह तो उसी को सपोट करेंगी जिससे वो निर्वे हुए जो रास्ते में जाते जिए मुनको खत्रा नहीं है, किसी भी प्रकार को उनको प्रजवंदर नहीं लग रहा, मैडम क्या नाम? जोती सॉम जोटी जी आपको क्या लग रहा है अगोड़ों में तो बड़ी नाराज़िती थी सूम होते ही मैंने पगड़ लिया नहीं नहीं कोई नाराज़िए एक तरफा आप देख लें ना भाजपा सरकार हुई है लेकिन सरधना तो आपकी वगल में है कंकरगड़ी कुछ भी हो, लेकिन आप देखने ना, भाजबा सर्कार आए गया, चाम मुजफरन लो सभाउ हो, चाम एरटो, आप देखने, भाजबाई गया, भाजबाई, रचभाई, कनफर्म है, मड़म क्या नाम है, लक्षमी ध्यानी है मेरा ना, तो पाहड़ पे तो पाचों की पाच सीथ पिछली बार बीजेपी ले गई थी उत्राखंड में, इस बार आपको क्या लग नजर आ रहा है? तो मेरा तो यही कहना है कि थोड़ा सा बुनियादी सिक्षा पे और अच्छा काम किया जाए और जो भी आए हम उननी के साथ है, जो अच्छा काम करेगा तो जनताओं तो उसी के साथ होती है अच्छा, त्यागी जी यह बताईए है, हाँ से तो एक त्यागी उमिद्वार भी थे, लोग सवा की छुड़ा हो में लड़ रहते हैं, तो देवदध त्यागी जी, तो कुल मिलाकर क्या रुख रहा त्यागी इसका और वैसे कुछ त्यागी, शिरिकान त्यागी को लेके हैं, हम मोदी जी को सपोर्ट करते हैं, तो फिर उनका क्या होगा देवदध त्यागी का? देवदध त्यागी जी, अब जरूर ही नहीं है कि वोगर त्यागी है, तो मैं चाहूंगे कि वो जीज जाए, बंदा काम करने वाला होना चाहिए, अपने छेतर में, अपने उसमें मस, नाम बताएइए, मेरे नाम कलपना पांड़े है, कलपना क्या लगता है, 24 के चुनाओ का सिनेरियो तुमें क्या देख रहा है, चाहर थारिके बखलने वाला है खजाना, वोटो का खजाना खजाना, अब इस खजाने से जो निकलने वाले हैं, तो वो जो तीजोरी का हीरे जवारात निकलते हैं, वो हमारे मोदी जी निकलेंगे, तो मैं तो वही बोलूँगी कि जो हमारे उसके ने चुन-चुन के हमारे जो रखे गया है, हीरे जवारात, उसमें मोदी जी हैं, हमारे योगी जी हैं, हमारे, तो तो वही आएंगे जो भी आएंगे मैंडम क्या नाम शद्धा है शद्धा जी आपको क्या लग रहा है देखे पार्टी तो कोई सी भी आए जो अच्छा काम करेगी लोग उसको पसंद करेंगे तो मैं किसी पार्टी विसेज के लिए तो नहीं कहूंगी बस यह कहना हमारी एंगस्टर्स हैं उनके लिए जरूर काम करें और चलिए साथ ही साथ आपको गॉंडा की महिलाओं की भी राय सुनाते हैं कि गॉंडा की महिलाओं किसे अपना प्रधार मंत्री चुनना चाहती है आज है मैं उन महिलाओं के साथ जिंक के उपर घर की जिम्मेदारी होती है घर के रसोई की जिम्मेदारी होती है नारियों को आदी सक्ति कहते हैं यह वो सक्ति हैं जो सरकारें बनाती हैं पलटती हैं क्योंकि इनके हातों में घर होता है घर चलाती है तो आईए इन से जाते कि अक्र जो यह 2024 का चुनाओ क्या रंग लाएगा किस की सरकार बनेगी कौन होगा मुखिया हम चलते हैं महिलाओं के पास सबसे पहले हम आप लोगों से बात कर लते हैं कि यह 2024 का अभी हुआ है क्या लगता है किसकी सरकार बनेगी बारतिय जन्ता पार्टी की सरकार बनेगी या शुशी परदा मिच चैनेर मोदेची तीसी वा परदा मंत्री बनेगे गाओं का कोने कोने का सड़क बनेगी है। इस बार भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार नहीं बनेगी। कौन होगा मुख्या दोहजार चैने मोदी जी क्यूं कैद हम मैलाओं को जो है बहुत साय तारा शुद्धा दिया है इसलिए हम मोदी को चाहते है। 2024 का चुनाओ, क्या लगता है, क्या लगता है, मुदी जी से बहुत पाइदा मिगा, हमारे घर में लेटिंग बन गई, और नल लग गया, सब कुछ शिब्धा मिल रहा है। 2024 में कौन होगा मुख्या आकी तक हमारे मुदी जी, हम लोग उनी कोट दिया है, हमारा पुरा परिवार, हमारी बहु बेटिया, उनके राज में स्वच्छी था, जब दहा निकलती है, कोई टंसर नहीं रहता है। 2024 में पहली बार हमें लग लग गया है, और किसको देखें, एक हम पहली बार लड़की है, तो मुझे जो सपोर्ट मोदी दी ने दिया है, बहुत अच्छा सपोर्ट दिया था, इसलिए क्योंकि लड़का सेफ मही थी, आप लड़का सेफ हो गई है, लड़का रात में भी न जिसको ले करके उन्होंने वोट किया है, गोंडा संबी के सब्रताप पांडे, न्यूजो स्टेट, उत्तरप्रीज करना आप दे रहे हैं? यहां पर बोट पड़ा है, और गड़बंदन को काफी या तक कई सीटों पर बोट पड़ा है, सांसदों से जो बर्तवान में प्रित्यासी थे, उनसे काफी नाराजगी थी, और यही बज़े है कि सपा कॉंगरेस गड़बंदन को इसका फाइदा मिलता ना जरा रहा है, मह आती हूँ, जहां भी जो भी सरकार बने हैं हमारे देश में, एक शशकत और भरपूर, मतलब पूर बहुमत की सरकार बने, क्योंकि जब सरकार बहुमत से बनती है, तो वो महिलाओं से सम्मंदित सभी फैसले अपने सक्षम अपने बल के उपर ले सकती है, और यूपी में हम पूर बिज़े पी को बोड दिया है, और महिलाएं समर्थन कर रही है, जो सरकार हमें सुरक्षा देगी, जो सरकार हमें स्वावलंबन देगी, हम उसी सरकार को सपोर्ट करेगी. इस बार बोड तो अच्छा खासा बढ़ा है, बच को भी अच्छा बोड बढ़ा है, काफी साथी नाराजगी दी, तो यूपी में कितनी सीटे मानते हैं? जो काम रहे गए हैं, जो हमारे संकल्प, हम अपने बीजेपी मैनुफेस्टों को हम संकल्प पत्र बोलते हैं, क्योंकि हम संकल्प ले कर चलते हैं, किसी भी खारण से. तो कुल मिलागे हैं, अच्छा आप बढ़ाए हैं, परवार चलाती हैं, महगाई इस बर कुछ रहा है, या फिर राश्वत्ती के मुक्ते रहे हैं, या पर मोदी योगी का चेहरा है, क्या लगता है, आपको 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 क्या कहता है, कौन जीते हैं? देखो जो भी रहा हो, लेकिन मुझे लगता है, इस बर बजी पी ही जीते हैं, अपने मोदी जीते हैंगे, और क्योंकि जो उन्होंने कारे की है, उससे लगता है कि हाँ, वो जिन जो नाइकल उन्होंने किया है, प्रिधान मंती आवास योजना, और सोशाल है, घर घर गर मोदी जीते हैं, जो कारे कि ऊचार थे नहीं, अलो सुट एक, भॉवेटे कारे हैं लेकिन अमने मोदी जी पूझान रखे लेकारी जो दिखनो कि वास वो इस लिगता है, तो फिर वी मोदी जी ज़िए हैं, अपने 58 सुट हैं, पफ्सली आप जा न्चा अबुशतना, मने महला आपका आकलन क्या कुछ कहता है कि यूपी में किसकी सरकार हम अब भी आगर अब भी बात्षित करेंगे लेकिन उससे पहले हम पूछ रेते हैं कि उत्तर प्रदेश में देखिए उत्तर प्रदेश में मेरा मानना तो यह है कि मोदी जी ही आएं क्योंकि जो आज तक 10 साल म गरीबों को राशन गरीब योजनाओं के बारे में जितना कहा जाए लोगों को गैस योजना सारी योजनाओं का लाब मिला है और आज जितनी हम लोग महिलाओं को हम देखते हैं तो इतनी सुरक्षा है कि बरात के बारा बज़े के बाद भी महिलाएं सुरक्षित निकलती ह और घर से जाने के बाद वो अपने आपको इतना confidence में लेके निकलती है कि अगर रास्ते में कहीं चीहर चाड़ हो जाए तो उसके साथ पलटवार कर सकती है अपने आपको अनुभाव लेके चलती है इस चीज से तो मैं यह चाती हूँ कि आज जैसे कि यूपी के अंदर साथ से पार ही जाएगी हमारा मानना यह है कि साथ से उपर ही जाएगी मोदी जी की सरकार बनेगी केंद पूरे देश की बात की जाए तो तकरीवन तीन सो साड़ तीन सो उपर आएगी कि मेरा कंफिडेंस से मेरा के भाजपा को ही आना है मैं माः बता दें जी जी जेएगे मैं कभी बोली नहीं मोदी जी जीएगे मोदी जी ने बहुत अच्छा काम किया है मैं इलाओ के लिए में बस प्ली पर बोट अधी जी को है ना हमारी जाजिश भी जो भी हैं सब को मोडी जी को है मोडी जीने एक्जी काम किया तो हमारा बोट मोडी जी योगी जी को है आचा है यह पातली आगरा में है स्पीशिक मधिल प्रोफेसर शांसेत बीजेपी चे pagiran प्रित्यासी भी हैं बेजुन समा जे बीजी ते अब बिकास काम किया है बेकल विनीत उकल मिलाकर महिलाओं ने सुरक्षा एक बड़ा फैक्टर माना है और सरकार के और से महिलाओं के लिए तमाम जो नीतिया लाई गई हैं उनको एक बड़े फैक्टर